Hello everyone, welcome to GDC eTutor. आज की इस वीडियो में हम Castor oil के बारे में डिस्कस करेंगे as a natural laxative agent. तो सबसे पहले Castor oil के हम सिनोनिम पे आते हैं। तो हम Castor oil को रिजिनस ऑयल और हिंदी में एरंडी तेल भी कहते हैं। अब इसके हम बायोलॉजिकल सोर्स पे आते हैं। तो Castor oil को हम ऑब्टेन करते हैं by cold expression of seed Ricinus communis family Euphorbiaceae. Okay, तो हम जो Castor oil है उसको रिजिनस कम्युनिस प्लांट के सीड का कोल्ड एक्सप्रेशन करते हैं। कोल्ड एक्सप्रेशन मीन्स क्या होगा, हम उस पर प्रेशर अप्लाई करेंगे सीड में बाय हाइड्रोलिक प्रेशर एंड उसके ऑयल को हम सेपरेट कर लेते हैं। कोल्ड एक्सप्रेशन के बारे में हम आगे डिटेल से डिस्कशन करेंगे एंड इसका फैमिली क्या होता है, यूफोरबिएसी। ओके, अब इसके बायोलॉजिकल सोर्स को याद करने के लिए एक छोटा सा ट्रिक देखेंगे and the trick is Kasturi told Rishi come for BSc. Kasturi है वो, उसने कहा कि ऋषि आया है बीएससी करने के लिए। ओके, अब इस ट्रिक को हम अपने बायोलॉजिकल सोर्स से कोरिलेट करते हैं। आप कस्तूरी टोल्ड से Castor oil को याद रख सकते हैं, देन ऋषि से आप रिजिनस एंड कम से आप कम्युनिस्ट एंड फॉर बीएससी से फोर बीएससी you four BSc को याद रख सकते हैं। So the trick is Kasturi told Rishi come for BSc. So अब आते हैं Castor oil के जियोग्राफिकल सोर्स पे, मीन्स इसका प्रिपरेशन एंड कल्टीवेशन कहाँ ज़्यादा होता है। सो, पूरे वर्ल्ड में इंडिया हमारा सेकेंड लार्जेस्ट एरिया है जहाँ पे कैस्टर सीड का मेनली प्रोडक्शन किया जाता है। ओके, फिर ब्राज़ील है, थाईलैंड है, यूएस है, रोमानिया है, जहाँ की, अ, Castor oil का प्रिपरेशन लार्जली होता है। ओके, अ, जो इंडिया है वहाँ जो आंध्र प्रदेश है, कर्नाटका है एंड गुजरात स्टेट में मेनली इसका प्रिपरेशन, कल्टीवेशन एंड कलेक्शन किया जाता है। अब आते हैं Castor oil के प्रिपरेशन में। ओके, इसके प्रिपरेशन के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम उस सीड को ड्राई कर लेंगे। ठीक है, ड्राई करने के बाद क्या करेंगे, उसमें जो भी इम्प्यूरिटी रहेगा, ओके, उस इम्प्यूरिटी को पहले हम रिमूव कर लेंगे। उस इम्प्यूरिटी को रिमूव करने के बाद उस, उस सीड का हम डिकॉर्टिकेटेड करेंगे। डिकॉर्टिकेटेड मतलब होता है उस सीड का जो कोटिंग रहेगा, उस सीड का जो कोटिंग रहेगा, उसका जो हस्क रहेगा, हस्क मीन्स होता है भूसी, उसको हम क्या करेंगे, उसको हम रिमूव कर लेंगे। ओके, देन उस डिकॉर्टिकेटेड सीड का क्या करेंगे, उस डिकॉर्टिकेटेड सीड को हम हाइड्रोलिक प्रेशर में प्रेस करेंगे। ये कौन सा मेथड है, ये कोल्ड एक्सप्रेशन मेथड है। ओके, जिसको हम क्या कहते हैं, मैकेनिकल प्रेसिंग मेथड भी कहते हैं। इसीलिए यहाँ पे हम प्रेस करेंगे, हाइड्रोलिक प्रेशर अप्लाई करेंगे, इसमें कोई भी हीट अप्लाई नहीं करेंगे। ओके, एज अ नेम इसको क्या कहते हैं हम, कोल्ड एक्सप्रेशन मेथड कहेंगे।
तो जो हाइड्रोलिक प्रेशर है उसको हम अप्लाई करेंगे लगभग one to two tons per square इसमें प्रेशर अप्लाई करेंगे एंड जो ऑयल है उसको सेपरेट आउट कर लेंगे। देन जो ऑयल हमने सेपरेट आउट किया है उसको क्या करेंगे, उसको स्टीम करेंगे 80 डिग्री सेल्सियस पे। स्टीम क्यों करेंगे? जो उसमें लाइपेज एंजाइम रहता है, यदि हम Castor oil को स्टोर करती हैं तो लाइपेज एंजाइम क्या करेगा, उसको हाइड्रोलाइसिस करा के उसको जल्दी ही रेंसिड कर देता है। तो इससे बचाने के लिए हम उसके जो लाइपेज एंजाइम है उसको हम क्या करेंगे, उसको डिस्ट्रॉय करेंगे। और इसमें एक रिजिन नाम का एक टॉक्सिक प्रोटीन भी होता है, उसको भी हम डिस्ट्रॉय कर लेंगे बाय स्टीमिंग 80 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद जो ये ऑयल हमें मिला है उसको क्या करेंगे, उसको हम एक्टिवेटेड चारकोल में ट्रीट करेंगे। किसके लिए? इम्प्योरिटी को अलग करने के लिए। ठीक है, अब इम्प्योरिटी भी अलग हो गया और हमारा ऑयल भी बन गया। अब इस ऑयल को क्या कहेंगे हम, मेडिकल Castor oil कहते हैं, जिसका यूज हम करते हैं। अब आते हैं Castor oil के डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो उसका कलर कैसा होता है, टेस्ट कैसा होता है, ये देखते हैं। तो इसका ऑयल का कलर होता है पेल येलो कलर। यहाँ पे आप इमेज में इजीली देख सकते हैं Castor oil कैसा है हमारा, पेल येलो और कलरलेस टाइप का लिक्विड है। ओके, और इसका टेस्ट ऑर्डर कैसा होता है, इसका ऑर्डर होता है slight and characteristic. Castor oil में एक स्पेसिफिक एक ऑर्डर होता है जिसके लिए हम उसको कैरेक्टरिस्टिक ऑर्डर कहते हैं। अब इसका टेस्ट कैसा होगा, जब हम पहले टेस्ट करेंगे तो बिल्कुल ब्लेंड होगा, ब्लेंड मीन्स बिल्कुल भी फीका होगा। फिर उसके बाद वो वो स्लाइटली एक्रिड होते जाएगा, एक्रिड मीन्स वो थोड़ा सा कड़वा लगेगा। एंड नॉजिएटिंग, नॉजिएटिंग का मतलब होता है जब हम Castor oil को टेस्ट करेंगे तब वो कैसा होगा, तब हमें वोमिटिंग सा फील होगा, इसीलिए इसको हम नॉजिएटिंग सा टेस्ट भी कहते हैं। और ये कैसा होता है कि विस्कस होता है एंड ट्रांसपेरेंट लिक्विड होता है। यहाँ पे आप इमेज के थ्रू इजली समझ सकते हैं कि ये एक ट्रांसपेरेंट एंड विस्कस लिक्विड है। फिर अब आते हैं Castor oil के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में। इसमें कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं जिसके कारण वो हमें मेडिसिनली एंड कॉमर्शियली यूज होगा, ये अभी देखते हैं। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं कि इसमें मेनली क्या होता है, ट्राइग्लिसराइड प्रेजेंट होता है, रिसिनोलिक एसिड जो कि इसमें 80% प्रेजेंट होता है, जो कि ये मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है। ओके, और इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है, इसमें और ट्राइग्लिसराइड फैटी एसिड प्रेजेंट होता है, just like isoricinoleic, linoleic, stearic and isostearic acid भी इसमें प्रेजेंट होता है। अब और देखते हैं कि Castor oil में और क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो Castor oil में हेप्टेल्डिहाइड प्रेजेंट होता है जिसको हेप्टेनल भी कहते हैं। ओके, इसमें undecenoic acid and sebacic acid भी प्रेजेंट होता है। एंड जो ये रिसिनोइक एसिड है वो मेनली इसके विस्कोसिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, सो ये था हमारा chemical constituent of castor oil, जिसके कारण ये हमें आगे यूज होगा। सो, अब आते हैं हम Castor oil के यूज में कि हम इसको मेडिसिनली और कॉमर्शियली कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ये देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसको हम कैथार्टिक के रूप में यूज़ करते हैं। कैथार्टिक मतलब होता है कि ये स्टमक से गैस को एक्सपेल आउट करेगा, ओके, और लैक्सेटिव से ज़्यादा पोटेंट होता है, मीन्स ये कॉन्स्टिपेशन को रिलीव करेगा, इसलिए इसको हम एज अ लैक्सेटिव एजेंट भी पढ़ते हैं, ओके। और इसका क्या क्या यूज़ है अब कॉमर्शियली ये देखते हैं। तो इसको हम पेंट्स, इनेमल्स, वार्निशेस और इसको ग्रीस बनाने में एंड पॉलिशेस, प्रिंटिंग इंक बनाने में भी इसका यूज़ हम करते हैं। अब देखते हैं और क्या क्या यूज़ है। तो इसका और एक मेडिसिनल यूज़ क्या है, ये एबॉर्टिफिशिएंट पेस्ट बनाने में यूज़ होता है। जो रिसिनोलिक एसिड है उसका यूज़ हम कॉन्ट्रासेप्टिव क्रीम्स एंड जेलिस बनाने में भी इसका यूज़ हम करते हैं, ओके। फिर आते हैं इसके नेक्स्ट यूज़ में जो कि है इमोलिएंट। इमोलिएंट यूज़ भी इसका करते हैं। इमोलिएंट मीन्स क्या होता है, इमोलिएंट क्या करता है, तो जब हम स्किन पे अप्लाई करेंगे तो ये स्किन को सॉफ्ट करता है और कुछ इरिटेटिंग जब लगे तब उस इरिटेटिंग पेन को इमोलिएंट है वो क्या करता है, उससे हमें रिलीफ प्रोवाइड कराता है, एक सूथिंग इफेक्ट प्रोवाइड कराता है, इसलिए इसको हम इमोलिएंट कहते हैं, जिसका यूज़ हम लिपस्टिक के प्रिपरेशन में करते हैं, ओके। फिर आते हैं इसके नेक्स्ट यूज में, जो हमारा Castor oil है वो एंजाइम लाइपेस, एंजाइम लाइपेस का एक सोर्स भी होता है, ओके। हमने इसके प्रिपरेशन में पहले ही पढ़ा था कि इसमें क्या होता है, एक लाइपेस एंजाइम होता है जो कि इसको हाइड्रोलाइसिस कराता है और रेंसिड कराता है, जिसको हमें डिस्ट्रॉय करना पड़ रहा था। तो इसका हम एज अ सोर्स भी यूज करते हैं लाइपेस का। आगे और कौन सा यूज है ये देखते हैं। Castor oil का एक स्पेसिफिक कैरेक्टर है कि वो क्या होता है, लोअर टेम्परेचर में इजिली फ्रीज नहीं होता, इसीलिए इसको हम कैसे यूज करते हैं, एज अ लुब्रिकेंट यूज करते हैं, ओके। तो हमारा Castor oil कैसा यूज हो गया, एज अ लुब्रिकेंट। सो ये था पूरा यूज, जो कि कुछ है मेडिसिनल यूज एंड कुछ है commercially use. So this is all about castor oil. इसके आगे वीडियो में हम रिमेनिंग लैक्सेटिव एजेंट का स्टडी करेंगे।